दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि यूपीआई से मनी ट्रांसफ़र कैसे करना है किसी भी बैंक अकाउंट में। तो सबसे पहले आपको जो है yono lite S B I open कर लेना होगा। मैं ओपन कर लिया हूँ और ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाएगा यूपीआई ट्रांसफ़र, तो इस पर आपको क्लिक करना है। यूपीआई ट्रांसफ़र पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आप ध्यान देंगे कि अगर आपका इनेबल नहीं है तो सबसे पहले आप इनेबल कर लेंगे। लास्ट ऑप्शन आपको ऑप्शन मिल जाएगा इनेबल और डिसेबल यूपीआई, तो यहाँ पे आप इनेबल पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड मांगा जाएगा, तो चलिए मैं प्रोफाइल पासवर्ड डाल देता हूँ, आप भी डाल के सबमिट कर देंगे। और फिर सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें आगे लेके जाएगा, तो यहाँ पे बस वेट करना है। तो यहाँ पे देखिए हमारा ऑप्शन आ गया है यूनेबल यूपीआई अकाउंट। तो यहाँ पे लास्ट ऑप्शन आप ध्यान देंगे, यहाँ पे आपको ऑफ जो दिख रहा है इसको ऑन कर देना है। तो देखिए हमारा यहाँ पे यूपीआई जो है ऑन हो गया, बस सबमिट पे क्लिक कर देना है। ऊपर देखिए मैसेज भी आ गया है, ये प्रोफाइल पासवर्ड का आया है। तो यहाँ पे फिर से आपको देखिए नीचे ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा इनेबल यूपीआई अकाउंट यस, तो यहाँ आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। और फिर कंफर्म पे क्लिक करने के बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाता है, तो यहाँ पे ओटीपी को इंटर करना है। तो ये हमारा ओटीपी आ चुका है, चलिए मैं इसको कॉपी करके इंटर कर देता हूँ। और फिर इंटर करने के बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। और फिर सबमिट पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे हमारा यूपीआई जो है इनेबल हो गया है। UPI successfully enabled for your account number, you can perform UPI transaction for this account. यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है, हमें बैक लेके आएगा यहाँ पेज पे। तो यहाँ पे फर्स्ट पेज पे आपको क्लिक करना है, यानी फर्स्ट ऑप्शन में आपको क्लिक करना है मेक पेमेंट। तो चलिए मेक पेमेंट पे क्लिक कर देते हैं। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है, pay to account number and I F S C. तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो है अकाउंट नंबर रहेगा, डेबिट अकाउंट नंबर, जिससे आपका मनी कटेगा। यहाँ पे दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है सेलेक्ट बेनिफिशियरी। अगर आप पहले से बेनिफिशियरी किसी को ऐड करके रखे हैं अकाउंट नंबर या किसी का नाम, तो यहाँ पे ऑप्शन पे आ जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट बेनिफिशियरी पे क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया है, देखिए यहाँ पे नेम आ गया है, जो कि मैं ऑलरेडी किसी का एक करके रखा था। तो यहाँ पे नीचे आपको सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना होगा अदर बेनिफिशियरी। अदर बेनिफिशियरी में क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको क्या क्या देना है, इंटर बेनिफिशियरी अकाउंट नंबर, आपको अकाउंट नंबर देना है, कंफर्म कर देना है अकाउंट नंबर, और फिर आईएफएससी देना है। इसके बाद नीचे आपको अमाउंट डाल देना है और रिमार्क में आप कुछ लिख दें, किसी का भी नाम लिख दें। तो चलिए मैं यहाँ पे फटाफट सारा फिलअप कर देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने अकाउंट नंबर डाल दिया है, आईएफएससी कोड भी डाल दिया है। और दोस्तों यहाँ पे आप अमाउंट जब भी ट्रांसफ़र करेंगे, पहले जो है थोड़ा सा अमाउंट ट्रांसफ़र करके आप चेक कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पे फर्स्ट टाइम मनी ट्रांसफ़र कर रहा हूँ तो मैं फिफ्टी रुपीज़ ट्रांसफ़र करके पहले चेक कर लेता हूँ। और इसी तरीके से आपको जो है पहले जो है one rupees, two rupees, fifty rupees, ten rupees करके आपको पहले चेक कर लेना है। जब अदर जो है अदर अकाउंट में चला जाए, कंफर्म हो जाइएगा आप, तो फिर सेकंड बार में जो है आप पूरा कंप्लीट ट्रांसफ़र कर लीजिएगा। तो यहाँ पे चलिए मैंने सारा डाल दिया है, इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है।
सबमिट पे क्लिक करने के बाद एक बार यहाँ पे आपको चेक करने के लिए कहा जाएगा कि आप एक बार चेक कर ले, कंफर्म हो जाए। और जब कंफर्म हो जाइएगा तो फिर नीचे यहाँ कंफर्म पे क्लिक कर देना है। और फिर कंफर्म पे क्लिक करने के बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, तो यहाँ पे ओटीपी को इंटर करना है। तो ये हमारा ओटीपी आ चुका है। चलिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और फिर यहाँ पे मैं इसको इंटर कर देता हूँ। और फिर इंटर करने के बाद नीचे सबमिट सबमिट पे क्लिक कर देना है। और फिर सबमिट पे क्लिक करते ही दोस्तों देखिए यहाँ पे payment successful, please note this transaction number for future reference. तो इस तरीके से दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोगों ने सीखा कि यूपीआई से मनी ट्रांसफ़र कैसे करना है किसी भी बैंक अकाउंट में। और देखिए ऊपर हमारा मैसेज भी आ गया है और कि आपका जो है अमाउंट कट हो गया है। तो और बताइए दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, कमेंट जरूर करें और वीडियो को शेयर जरूर करेंगे। तो दोस्तों आप जो है किसी भी बैंक अकाउंट में इसी प्रोसेस से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जबकि हमसे पूछा नहीं गया है कि आप का कौन सा बैंक अकाउंट है, बस अकाउंट नंबर डाला गया और आईएफएससी कोड। तो दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.